नमस्कार, आदाब, मैं हुसैन रिजवी। समझने ही नहीं देती सियासत हमको सच्चाई, कभी चेहरा नहीं मिलता, कभी दर्पण नहीं मिलता। महाराष्ट्र में महायुति महाजीत हासिल कर चुकी है, चेहरा भी मिल चुका है। यह और बात है कि दर्पण के पीछे बहुत कुछ चल रहा है। महाविकास अघाड़ी को बड़ी हार झेलनी पड़ी। जाहिर है हार का ठीकरा अब एक दूसरे के सिर पर फोड़ा जा रहा है, तो इस जीत को ईवीएम का चमत्कार भी कहा जा रहा है। लेकिन एक और चर्चा खूब है, maulana sajjad nomani की अपील का क्या हुआ। नोमानी साहब तो अघाड़ी को जिताने के लिए काफी मेहनत करने की बातें कर रहे थे, लेकिन ऐसा क्या हुआ कि अघाड़ी के हार के बाद उन्हें सफाई देनी पड़ रही है। महाराष्ट्र में कम से कम 38 विधानसभा सीटें ऐसी हैं जहां 20% से ज्यादा मुसलमानों की आबादी है और इन सीटों पर भी बीजेपी ने इस बार अच्छा प्रदर्शन किया है। इस बार बीजेपी ने इन 38 सीटों में से 14 सीटों पर जीत हासिल की, जबकि 2019 के चुनाव में यहां उन्हें 12 सीटें मिली थी। मगर इन सीटों पर कांग्रेस को नुकसान बड़ा हुआ है। कांग्रेस ने इन 38 सीटों में से सिर्फ 5 पर जीत हासिल की है, जबकि 2019 में कांग्रेस के खाते में 11 सीटें आई थीं। महायुति को 22 और महाविकास अघाड़ी को सिर्फ 13 सीटें इन 38 सीटों में मिली, जबकि ओवैसी की पार्टी एआईएमआईएम को सिर्फ एक सीट हासिल हुई है। बात अगर मुसलमानों, मुस्लिम उम्मीदवारों की की जाए तो महाराष्ट्र की 288 विधानसभा सीटों पर 420 मुस्लिम उम्मीदवारों ने अपनी किस्मत आजमाई, लेकिन सिर्फ 10 विधानसभा सीटों पर मुस्लिम उम्मीदवारों को जीत हासिल हो सकी। क्या महाराष्ट्र के विधानसभा चुनाव में पोलराइजेशन हुआ या काउंटर पोलराइजेशन हो गया? क्या हिंदू वोट एकजुट हुआ? क्या मौलाना की अपील ने हिंदू वोटों को एकजुट कर दिया? क्या मुसलमानों का वोट बिखर गया? और महाराष्ट्र की हार के साइड इफेक्ट्स क्या-क्या होंगे? आज इसी पर चर्चा होगी बहुत ही खास मेहमानों के साथ। अपने मेहमानों से आपकी सबसे पहले मुलाकात करवाते हैं। जुनैद हारिस साहब जामिया मिलिया इस्लामिया के प्रोफेसर हैं, इस्लामिक स्टडीज के। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका। इसके अलावा बीडी नकवी साहब हमारे साथ हैं, फॉर्मर जज, लॉयर और एक्टिविस्ट के तौर पर फिलहाल इस वक्त सोसाइटी के लिए काम कर रहे हैं। इसके बाद कलीमुल हफीज साहब हैं, राजनीतिक विश्लेषक हैं, पहले सियासी दुनिया में भी काफी चर्चाओं में रहे हैं। और डॉक्टर मुजीबुर रहमान साहब, आप भी जामिया मिलिया इस्लामिया से जुड़े हुए हैं, रिसर्च स्कॉलर हैं और हाल ही में एक किताब आपकी आई है, शिकवा Hind, the political future of Indian Muslims. आज हम इन सवालों के जवाब तलाशेंगे कि महाराष्ट्र के जो नतीजे हैं उनके क्या साइड इफेक्ट्स हैं, उनके क्या और असरात जो हैं वो अलग-अलग राज्यों में देखने को आने वाले वक्त में मिलेंगे। सबसे पहले मुजीबुर रहमान साहब आपसे ही शुरुआत कर लेते हैं, चूंकि आपका जो सब्जेक्ट है वो वैसा ही है। महाराष्ट्र के नतीजे लोकसभा चुनाव के बाद विधानसभा चुनाव के नतीजों ने आपको कुछ हैरान किया या जो आप एसेस कर रहे थे आपने वैसा ही पाया?
नहीं, हैरान क्या, इसमें तो you know बहुत बड़ी सरप्राइज़ थी। आ, कौन जीतेगा कौन हारेगा वो तो दूसरी सवाल थी, लेकिन जो मार्जिन ऑफ विक्ट्री है वो बहुत ज़बरदस्त निकला BJP की जो कोalition है उसके लिए। तो from that point of view ये एक बहुत बड़ा सरप्राइज़ था। दूसरी बात रही कि हिंदुस्तान के इलेक्टोरल हिस्ट्री में आपको पता होगा कि कई सारे स्टेट्स में वोटर लोग नेशनल इलेक्शन में एक तरीके के वोट करते हैं और स्टेट इलेक्शन या असेंबली इलेक्शन में दूसरे तरीके से वोट करते हैं। जैसे दिल्ली का मसला हुआ या उड़ीसा में कई ज़माने तक हो रहा था, और अभी महाराष्ट्र में हमने देखा कि that national trend कुछ अलग होता है और स्टेट का ट्रेंड कुछ अलग होता है। सो वहाँ ये सारा चीज़ को हमको कॉम्प्रहेंसिवली होलिस्टिकली देखना चाहिए। तो इसमें कोई ताजुब की बात नहीं थी, लेकिन जो मार्जिन है वो काफ़ी फ़र्क डाला है।
ठीक है हफीज साहब, आपसे बातचीत और आगे बढ़ाएं, उससे पहले जरा मैं वो ट्वीट दिखाता हूं जिसके जरिए सज्जाद नोमानी साहब ने एक तरीके से सफाई दी है। माफीनामा लफ्ज का खासतौर से उन्होंने इस्तेमाल किया, बिना शर्त माफी मांगता हूं, जो उनकी बात जिस तरीके से उन्होंने अपनी बात कही थी उसके बाद जो कुछ हुआ उसको लेकर के ये उनका ट्वीट आया। कलीमुल हफीज साहब, जरा आप अब समझाइए कि maulana sajjad nomani का जो बयान था महाविकास अघाड़ी को लेकर के, उसने क्या महायुति को जीत दिला दी बहुत बड़ी वाली?
नहीं, मौलाना साहब का बयान यकीनन उसका एक असर था, और लेकिन उसका असर जो है वो रिवर्स साइड में हुआ। अगर आप देखें, मतलब हाँ, काउंटर पोलराइजेशन उसकी वजह से हुआ, क्योंकि जो BJP एंड कोalition का जो पूरा मशीनरी है वो नैरेटिव चेंज करने में इतनी इतनी मजबूत है कि वो नीचे तक उस बयान को ले गई, जबकि जिसके लिए बयान दिया गया था यानी कि मुस्लिम्स के लिए, तो मुस्लिम्स ने वोट सारी पार्टीज को किया है।
काउंटर पोलराइजेशन हो गया,
यहाँ तक कि महायुति के जो छह मुस्लिम कैंडिडेट थे उसमें से तीन जीते हैं मुस्लिम, तो यकीनन मुस्लिम्स ने उन्हें वोट दिया तभी वो जीते हैं।
ये बड़ा मजेदार मामला है।
और भी बाकी तीन जो वोट जो उनके कैंडिडेट हारे हैं वो थोड़े थोड़े वोट से हारे हैं। तो इससे पता ही चलता है कि मुस्लिम्स में तो कोई पोलराइजेशन नहीं हुआ, मुस्लिम्स ने तो ऐसे ही बिहेव किया जैसे कि एक भारतीय वोटर को करना चाहिए। लेकिन आरएसएस और उसके कोalition प्लस महायुति के जितने भी सियासी घटक दल हैं, उन्होंने सज्जाद नोमानी साहब के बयान को ले जाके ग्राउंड पे इस तरह से फैलाया कि उसका यकीनन काउंटर जो रिएक्शन हुआ और मेजोरिटी में पोलराइजेशन हुआ। लेकिन मैं इसके साथ साथ ये भी कहूँगा, और उसमें मीडिया भी आती है, कि इस तरह के जो बयान जो maulana sajjad nomani साहब ने कहे वो बहुत ही हल्का बयान है, उससे ज़्यादा सख्त बयान हमारे जो हिंदुओं के जो ऋषि मुनि हैं या जो बड़े उनके बुजुर्ग हैं उन्होंने बयान दिए हुए हैं, चाहे वो धीरेन्द्र शास्त्री हों, चाहे वो अभिमुक्ता जो दूसरे जो नाम है उनके हों, उस पर कोई डिस्कशन नहीं होता।
नहीं, रामगिरी महाराज के साथ तो एकनाथ शिंदे मंच शेयर कर रहे थे।
जी हाँ, तो उस पर कोई कोई डिस्कशन नहीं, उस पर कोई बात नहीं कि भाई उनका भी असर हुआ। लेकिन यकीनन ये एक ऐसा माहौल बना हुआ है कि मुस्लिम्स को टारगेट किया जाता किया जाता है, उसमें वो हमारे maulana sajjad nomani साहब भी उसका शिकार बने हुए हैं।
बीडी नकवी साहब, जरा ये समझाइए कि अविमुक्तेश्वरानंद जो है वो जाहिर है एक हिंदू संत हैं, उन्होंने सज्जाद नोमानी से पहले अपील की थी कि महायुति को मेरा आशीर्वाद है और उनको जिताइए, तो उस पर उतना डिस्कस नहीं हुआ।
जी जी,
रामभद्राचार्य साहब अभी आ, कल ही कह रहे थे कि जो है जो हिंदू हित की बात करेगा वो सत्ता में राज करेगा, देश में राज करेगा।
देश में राज
तो सज्जाद नोमानी साहब इतना कैसे फोकस्ड हो गए?
करेगा। देखिए, ऐसा है कि मीडिया में जो ताकतें हैं, जो फोर्सेस हैं, वो ज़ाहिर है सज्जाद नोमानी के बयान को उन्होंने ज़्यादा दिखाया, इसलिए उसको ज़्यादा किया गया। लेकिन ये सोचना, इंडियन सोसाइटी जो है, महाराष्ट्र हो या कोई भी स्टेट हो, वो अलग अलग सोसाइटी है। ऐसा नहीं है कि मुस्लिम एक यूनिट है, हिंदू एक यूनिट है, ऐसा नहीं। हिंदू सोसाइटी के अंदर दलित हैं, पिछड़े हैं और लोग भी हैं। वहाँ <clears throat> महाराष्ट्र में सही लड़ाई थी गुजराती लॉबी में और हमारे मराठा प्राइड की जो लड़ाई थी वो थी बेसिकली, उसको काउंटर करने के लिए ये सारी चीज़ें की गई। लेकिन मैं ये मानता हूँ, जैसे अभी आप मैं देख रहा था कई जगह प्रोटेस्ट हो रहा है कि ईवीएम में वोट ही नहीं निकले, ज़ीरो वोट निकला कांग्रेस का, जबकि लोगों ने वोट दिया। तो मैं ये समझता हूँ कि मॉनिटरिंग होनी चाहिए इस पर। जो वीवीपैट का मसला है वो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने थोड़ा सा उसको नज़रअंदाज किया, मैं समझता हूँ उस पर एक्शन होना चाहिए। इलेक्शन कोई भी जीता है, इलेक्शन हिंदुस्तान में ईमानदारी से होना चाहिए। मैं पैसे का बहुत बड़ा रोल देख रहा हूँ। BJP लीडर के पास हज़ार कई हज़ार करोड़ पैसा निकला और जितना पकड़ गया पहुँच कितना गया ये नहीं मालूम है। हिंदुस्तान का गरीब आदमी दस हज़ार भले पाँच सौ रुपये वोट, कई हज़ार रुपये वोट, ये बहुत बड़ा मसला है। जितनी गुर्बत फैल रही है, इतनी परेशानी है, उसमें मनी का बहुत रोल हो रहा है। आप देखिए ना, पार्लियामेंटेरियन क्यों फोर्टी परसेंट करोड़पति हैं हमारे यहाँ, क्यों थर्टी परसेंट पार्लियामेंटेरियन क्रिमिनल हैं? ये बड़े इश्यूज़ हैं, बड़े सवाल हैं। और डेमोक्रेसी को अच्छी तरह फंक्शन करने के लिए एक चीज़ होती है ड्यूटी टुवर्ड्स सोसाइटी। हर आदमी अपनी ड्यूटी को अंजाम दे।
अदालतों से बड़ी उम्मीद है सोसाइटी को, तो अदालतें क्यों नहीं बहुत सारे मामले में संज्ञान ले लेती हैं?
<clears throat> जी, अदालतों का प्रॉब्लम यह है, देखिए अदालतों का प्रॉब्लम यह है, कहीं उम्मीद बनती है, कहीं उम्मीद टूट जाती है।
कुछ पैरामीटर होता है कि किसी में लेंगे किसी में नहीं लेंगे।
हम उस बीच में खड़े हैं। हमारे मुल्क के अंदर उम्मीद, दरिया में तैरने की उम्मीद और फिर दरिया में डूब जाने का डर। एक फैसला आया ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का बुलडोज़र के अगेंस्ट, वो ऑनरेबल जस्टिस गवई का, मैं जितनी तारीफ़ करूँ उतनी कम कि आज बुलडोज़र पे चेक लगी और हमें लगने लगा नहीं भाई हमारी वेलफेयर स्टेट है, ये बुलडोज़र स्टेट नहीं है। कुछ दिनों में ये था ना बुलडोज़र स्टेट है, जिसका चाहिए मकान ढा दीजिए।
नहीं, चंद्रचूड़ साहब ने जाते जाते और एएमयू वाला जो डिसीजन है वो भी बहुत शानदार डिसीजन लोग कह रहे हैं कि दिया उन्होंने,
हाँ बिल्कुल दिया, बिल्कुल तारीफ करने चंद्रचूड़ साहब ने दो तीन जजमेंट अच्छे दिए, लेकिन एक जजमेंट जो है उनका जो सारे प्रॉब्लम की जड़ बना हुआ है संभल के केस वर्शिप एक्ट में, उन्होंने कहा था रिसर्च के लिए हो सकता है।
वर्शिप एक्ट को लेकर के जो ऑब्जर्वेशन दिया।
अब आप बताइए, संभल का अदालत ने जो लोअर कोर्ट है,
चलिए हम संभल पे नहीं जाते, हम अदालतों का जो रुख है, जो पॉलिटिक्स में जो कुछ हो रहा है, आ, क्या उसमें कुछ ऐसी बातें हैं जिसको अदालतें संज्ञान उस पर ले सकती हैं?
जी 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 ठीक ठीक है, let us to let's talk to positive, okay.
हाँ Junaid Haris साहब, अब जरा सा आप ये समझाइए कि ध्रुवीकरण तो हर बार होता है, हर बार कोशिश भी करती हैं सियासी पार्टियां, इस बार ऐसा क्या नया हो गया?
फिर आप अगर जनरल इलेक्शन में देखें, अभी लोकसभा चुनाव हाल ही में हुए, उस वक्त भी vote jihad की बातें हो रही थी। इस बार ऐसा नया क्या हुआ, क्या देखा आपने?
देखिए, बात असल ये है कि बिगड़ती है जिस वक्त जालिम की नीयत, नहीं काम आती दलील और हुज्जत। मुल्क आज़ाद हुआ और आज़ादी के बाद हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, ये तो सिर्फ सिंबॉलिक नेम्स हैं, इसके अलावा जितनी कम, कम्युनिटीज़ हैं सबके एक साथ विकास और एक साथ मुल्क की तामीर के हवाले से हमारा संविधान भी तैयार हुआ। और जाहिर सी बात है कि वोट की राजनीति भी इसी हवाले से चलनी चाहिए। और जहाँ तक विचारधारा की बात है, विचारधारा की बात भी ये है कि हम किस तरीके से मुल्क की तरक्की के लिए हमने कौन सा नज़रिया अख्तियार करना है। लेकिन बदकिस्मती ये रही मुल्क की कि इसके अंदर पोलराइजेशन, इस तरह की चीज़ें कि तास्सुब की बुनियाद पर हिंदू मुस्लिम और तरह तरह की चीज़ों की बुनियाद पर हम बढ़ते चले गए। सज्जाद, अभी बात आई थी कि सज्जाद नोमानी साहब का बयान आया और इसके अलावा कितने लोगों के बयानात आते रहे, नाम लेने की ज़रूरत नहीं। सवाल ये पैदा होता है कि इस तरह की चीज़ों को पकड़ करके या ओवैसी के भाई की एक जुमले को पकड़ करके अब पूरी तरीके से पोलराइज करने की कोशिश करना, मुसलमानों के ख़िलाफ़ माहौल बनाने की तैयार करना, ये मुल्क की बदकिस्मती है।
तो ये सारे मौके दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज के पास भी तो हैं, जो विपक्ष में, जो या फिर सीधे सीधे कहें महाविकास आघाड़ी के पास भी तो था,
नहीं, मैं सब कुछ
वो सारे टूल, वो सारी चीजें उनके पास भी थी।
देखिए, मैं आपसे पहले ही मैं कह चुका हूं कि कौन कितना इस्तेमाल कर पाता है और कौन किस तरह से।
शायद मल्लिकार्जुन खड़गे ने कल ही ये बात कही है कि हमें हमारे पक्ष में माहौल है, उसको जीत में कैसे तब्दील करना है हमें ये सीखना होगा।
हाँ, जाहिर सी बात है, बिल्कुल बिल्कुल, इसमें कोई शायद कोई शक नहीं है कि सोसाइटी के अंदर जो सही अप्रोच है और मुल्क की तामीर के हवाले से जो सेकुलर अप्रोच है उसे आम करने के लिए जो तरीक़ेकार है कहीं ना कहीं कमज़ोर पड़ा है और उसके लिए हमें काम करने की ज़रूरत है।
तो अभी सीख नहीं पाए। डॉक्टर मुजीबुर रहमान, महाराष्ट्र का जो नतीजा है वो खास तौर से मुसलमानों के लिए क्या संदेश दे रहा है और आने वाले वक्त में फिर दूसरे स्टेट्स में उसके क्या असरात होने वाले?
देखिए, महाराष्ट्र का जो रिजल्ट निकला है वो तो एक स्टेट का रिजल्ट निकला है, लेकिन इससे बड़ा जो इलेक्शन
आज चूंकि मुझे खुद सज्जाद नोमानी साहब की बात याद आ रही कि यहाँ के नतीजे जो हैं दिल्ली तक अपना असर रखेंगे, इसलिए मैं जानना चाह रहा हूँ आपसे।
या थोड़ा बहुत असर रहेगा, लेकिन सवाल ये होता है 2014 का जो पार्लियामेंट्री इलेक्शन था या 2019 का जो पार्लियामेंट्री इलेक्शन था उसका जो नतीजा है, उसका जो इम्प्लीकेशंस है वो बहुत ज़्यादा है। महाराष्ट्र देखो, पहला सबसे बड़ा सबसे बड़ा सवाल ये है कि इंडियन वोटर्स का जो वोटिंग बिहेवियर है उसके ऊपर में जो एनालिसिस हमारे पंडित लोग करते हैं उसमें बहुत सारे खामियां हैं। I don't, मुझे जहाँ तक पता है कि मैं खुद ही इलेक्टोरल स्टडीज़ का स्टूडेंट रहा हूँ अमेरिका में, टेक्सास यूनिवर्सिटी में मैंने पढ़ाई किया है। तो मैं सोचता हूँ कि हमारे जो एक्सपर्ट्स हैं वो उतने अच्छे तरीके से पढ़ नहीं पा रहे हैं इसका जो साइकोलॉजिकल डायमेंशंस है।
बताएं, आप बताएं प्लीज।
हाँ, तो उसमें जो सबसे बड़ी बात ये होती है कि ये एक मल्टी डायमेंशनल फिनोमिना है, इसमें कोई एक पर्टिकुलर डायमेंशंस एक पर्टिकुलर टाइम पे इम्पैक्ट करता है। तो कई सारे चीज़ जो सेंसेशनलाइज हो जाते हैं मीडिया के ऊपर में, लेकिन अदरवाइज़ जो ग्राउंड रियलिटीज़ है, जहाँ तक आप हिंदुस्तान के वोटिंग बिहेवियर देखेंगे, ज़्यादातर जो ज़मीनी मुद्दा है उसके ऊपर में वोट दिया जाता है। जहाँ मेरा मेरा ये सोच है कि जैसे शरद पवार काफ़ी उम्र हो गए, उनका उम्र हो गया है और उनकी लड़की का उतना सारा इन्फ्लुएंस नहीं रहा है, कांग्रेस के अंदर में काफ़ी सारा इंटरनल प्रॉब्लम है, ये सारा चीज़, और उद्धव ठाकरे शिंदे साहब से थोड़ा कमज़ोर लगे, ये सारा बहुत सारा फैक्टर्स एक कॉलिशन जो बीजेपी के ख़िलाफ़ में था उसके ऊपर में इम्पैक्ट पड़ा। और अजीत पवार साहब जैसा मदरसा के लोगों का तनख्वाह बढ़ा दिया, मैं सोचता हूँ वो भी काफ़ी सारा मुसलमानों के पास आउटरीच करने के लिए, और अजीत पवार साहब बीजेपी के मोहरा के हिसाब से मैं सोचता हूँ बहुत सारे मुसलमान नहीं देखते हैं उनको, क्योंकि वो एक अलग पोजीशन लेते हैं। तो इस तरीके से उनका जो एनसीपी का पुराना पोजीशन है प्रो मुस्लिम वाला, वो वाला वो काफ़ी सारा असर्ट किए हैं, जबकि फडणवीस साहब ने बहुत सारे क्रिटिकल स्टेटमेंट दिए हैं, जैसे औरंगज़ेब के औलाद वगैरह वगैरह करके। तो इसलिए ये सारा फैक्टर्स मैं सोचता हूँ मोबिलाइजेशन के ऊपर में काफ़ी फ़र्क पड़ा।
इसमें एक चीज जो जरा देखिए आपकी एनसीपी जो महायुति का हिस्सा है, यानी अजित पवार वाली, उसका जो मुस्लिम कैंडिडेट है, कैंडिडेट है वो जीत जा रहा है, जबकि वो <laughs> महायुति का हिस्सा है।
हाँ हाँ, वो वहाँ पे वोटर इंडिविजुअल वोटर हर वक्त हमारे अंदर में एक सोच है कि एक नेशनल पिक्चर एक ऐसा है, मुसलमानों के ख़िलाफ़ में इस तरीके से माहौल है तो हर आदमी उसी तरीके से सोचकर वोट देगा।
ये सब कैसे हो रहा है?
मैं सोचता हूँ ऐसा नहीं होता है।
ऐसा नहीं है,
कई जगह पर वो लोकल कैंडिडेट जब बहुत अच्छा होता है
यानी मुसलमानों ने बीजेपी के साथ वाले जो दल हैं उनको वोट किया है,
किया जी, क्योंकि इसलिए कि अजीत पवार साहब एक ख़ास अपना मुकाम बनाए हुए हैं मुसलमान के इशू के सिलसिले में। जैसा कौन सा ऐसा बीजेपी का कॉलिशन है जो कि मदरसा के तनख्वाह को बढ़ाने के लिए उस तरीके से पॉलिसी स्कीम जो निकला वहाँ पर कुछ महीने पहले, वैसा निकाल सकता है अजीत पवार।
वक्फ बोर्ड को कुछ पैसे ट्रांसफर किए गए थे ऑनलाइन, वो वापस।
हाँ किया, वो सारा चीज़ किया, वो सारा प्रो मुस्लिम। तो मैं सोचता हूँ मोबिलाइजेशन के लेवल में वो उनका जो पार्टी का जो ऑर्गेनाइजेशन है वो अजीत शरद पवार के पार्टी से ज़्यादा स्ट्रांगर निकला और ज़्यादा मैसेजिंग अच्छा किया होगा, ये मेरा सोच है। तो ये फ़र्क हम पहली बार देखे हैं कि बीजेपी के कॉलिशन के अंदर में एक इस तरीके से डिस्टिंक्ट प्रो मुस्लिम पोजीशन को बीजेपी का जो कॉल है वो भी एक्सेप्ट कर रहा है और अलाउ किया है होने के लिए। ये यूपी या बिहार या होगा या नहीं वो अलग बात है। सो हम इसके अंदर में थोड़ी बहुत तब्दीली हम देखे हैं तो उसका कुछ असर आया है। लेकिन मेरा जहाँ तक ये सोच है कि कि गवर्नमेंट का जो परफॉर्मेंस है, जैसे कर्नाटक में बीजेपी हारा, उसका एक इतनी बड़ी एंटी इनकम्बेंसी थी इसलिए, और उस कांग्रेस का भी मोबिलाइजेशन बहुत अच्छा रहा, तो इसलिए कांग्रेस ने जीता। और सारा हिंदुस्तान में आप देखेंगे जितना स्टेट इलेक्शंस हुआ है वहाँ पर मुसलमान ज़्यादातर उसी पार्टी को वोट दिया है या उसी कैंडिडेट को वोट दिया है जो कि बीजेपी को हराएगा। जैसे दिल्ली में वैसा हुआ जहाँ की कांग्रेस के कैंडिडेट सब हारे, महाराष्ट्र में ऐसा नहीं हुआ।
लेकिन महाराष्ट्र में ऐसा नहीं हुआ।
तो इसको, इसको समझने की ज़रूरत है कि क्यों हुआ।
हफीज साहब, ये, ये जो ये वाला जो सेंटिमेंट्स है, क्या ये ट्रैवल करके दूसरे स्टेट में भी जा रहा है?
हो सकता है पॉलिटिक्स में कुछ भी हो सकता है, पॉलिटिकल बिहेवियर में कुछ भी हो सकता है, ये सारा चीज़ मोबिलाइजेशन के ऊपर में डिपेंड करता है।
हफीज साहब, जरा सा एक चीज ये भी समझाइए, मैं कुछ लोगों से बातें कर रहा था कि भाई फेस नहीं था, कांग्रेस के पास चेहरा नहीं था, एक मराठा फिगर की जरूरत होती है, वहां पर मराठा राजनीति भी है, आ, तो आपकी नजर में क्या था और खासतौर से मुसलमानों के लिए जो वहां से मैसेज निकल रहा वो क्या है?
देखिए, महाराष्ट्र को अगर आप एक्सक्लूसिवली देखें तो एक तो महाआघाड़ी में एक शिवसेना है जो बहुत ज़्यादा एंटी मुस्लिम रही थी एक ज़माने में, तो जब उसको एक्सेप्ट कर लिया मुसलमानों ने और मुसलमान शिवसेना को देने लगे तो एक तरह से वो डाइल्यूट हो गया। वो जो बीजेपी के अगेंस्ट रहता था या हिंदुत्व फोर्सेस के खिलाफ मुसलमान रहता था वो उसमें डाइल्यूशन हुआ, नंबर एक। नंबर दो, महाराष्ट्र में भी आप देखेंगे बीजेपी ने किसी मुस्लिम कैंडिडेट को टिकट नहीं दिया। यहां तक कि नवाब मलिक जो एनसीपी के कैंडिडेट थे अजित पवार के, उनके खिलाफ कैंडिडेट भी दिया और ये ऐलानिया कहा कि ये हमारे कैंडिडेट नहीं होंगे, हम इनके खिलाफ प्रचार करेंगे, जबकि अजित पवार ने उसके अगेंस्ट ये कहा कि हमारे कैंडिडेट होंगे।
उनके खिलाफ आवाज उठाई।
तो ये जो एक नैरेटिव, एक जो मैसेजिंग थी अजित पवार की, हाँ देखिए इसको आपको त...
नहीं, ये बड़ा दिलचस्प है, लेकिन साथ हैं भी साथ नहीं भी हैं, ये दिखाने के लिए था कि वाकई था?
नहीं, देखिए ये आपको तारीफ करनी होगी आरएसएस की।
हम्म
आरएसएस का जो कोर स्टैंड है, यानी उनका जो पूरी पॉलिसी है वो एंटी मुस्लिम है, उन्हें एंटी मुस्लिम बने रहना है, भले से उनको अगर मुस्लिम्स को अप्रोच भी करना है तो वाया भटिंडा करना है, यानी बिहार में नीतीश कुमार के थ्रू कर लेना है, एलजेपी यानी लोग जो जनशक्ति पार्टी के थ्रू कर लेना है, अजीत पवार के थ्रू कर लेना है।
हम्म
तो यहाँ महाराष्ट्र में भी बीजेपी कामयाब हुई मुस्लिम्स को वोट लेने में।
नहीं, आप आज जो आरएसएस की बात कह रहे हैं हफीज साहब, इसमें एक छोटी सी चीज जोड़ देता हूं।
जी
2022 का एक बयान है मोहन भागवत साहब का, उन्होंने कहा था कि भाई हर एक मस्जिद में शिवलिंग क्यों देखना,
नहीं, वो असल में वो भी उनका बड़ा जबरदस्त वेल डिजाइन है। वो जब देखते हैं कि जब वाटर बॉइलिंग पॉइंट से ज्यादा ऊपर जा रहा है तो उसको कंट्रोल करने के लिए वे एक बयान दे देते हैं। हमेशा से आरएसएस की डुअल पॉलिसी रही है, आरएसएस हमेशा से कहती कुछ रही है और करती कुछ और रही है, यानी बिफोर पार्टीशन भी। तो इसलिए आरएसएस की डिजाइनिंग या आरएसएस की जो पॉलिसी है उसको अगर आप माइन्यूटली मतलब ऑब्जर्व करेंगे या स्टडी करेंगे तो देखेंगे कि उनका कोर स्टैंड है एंटी मुस्लिम नैरेटिव बना के रखना। अब वो इस हद तक बना के रखते हैं कि जिससे कि उनका जो मेजोरिटी पोलराइजेशन है उनके फेवर में होता रहे। महाराष्ट्र में बिल्कुल क्लासिक केस है ये, हंड्रेड परसेंट वो कामयाब हुए हैं। मैं नहीं समझता कि उसकी कामयाबी दिल्ली में आएगी या बिहार में आएगी, क्योंकि दिल्ली का वोटर डिफरेंट है और वो वेल अवेयर है। दूसरा, आरएसएस का उतना होल्ड नहीं है दिल्ली में या बिहार में जितना महाराष्ट्र में। तो इसलिए जो आपका सवाल था क्या महाराष्ट्र के रिजल्ट ट्रेवल करेंगे नॉर्थ इंडिया में, मैं समझता हूं नहीं कर पाए।
वो सेंटिमेंट्स। हम्म ठीक है, बीडी नकवी साहब, जरा आप ये समझाइए, आप चूंकि आप जज रहे हैं, बहुत सारे फैसले आपके कलम से निकले होंगे। अब बटोगे तो कटोगे, एक हैं तो सेफ हैं, फिर maulana sajjad nomani साहब की एंट्री और ऐसे बहुत सारी बातें वहाँ हुई, vote jihad, धर्म युद्ध, बहुत सारी चीज़ें। इनमें से कुछ ऐसा है जिस पर कोर्ट को कहना चाहिए था कि भाई नहीं, ये यहीं रुकिए, ये सब बातें नहीं होनी चाहिए, इसमें कुछ ऐसा है या सब कुछ ठीक है इसमें?
देखिए, ऐसा है कि कोर्ट का भी एक लिमिटेड रोल है, कहाँ तक हर चीज़ के लिए आप कोर्ट से उम्मीद नहीं कर सकते।
हम्म,
अभी जो एनालिसिस हुआ हमारे ब्रदर ने किया, आ, हमारे साथी आ, के महाराष्ट्र के बारे में, मैं उससे एग्री करता हूँ कि ये जो एक चीज़ है अप्रोच कि हम इधर से अप्रोच कर लें उधर से अप्रोच कर।
रहमान साहब ने,
इंडिया में आप देखेंगे कि बंगाल में दुनिया का, हिंदुस्तान में कोई भी इलेक्शन हो, बंगाल ममता बनर्जी जीतती हैं, क्या कोई असर पड़ता है? एक हमारे सामने तमिलनाडु एक मिसाल है, वहाँ पेरियर मूवमेंट का असर है। वहाँ कुछ भी होगा वहाँ पेरियर मूवमेंट जो है वो चीज़ों को बदलने नहीं देगा। आंध्रा का एक अलग सोच है। तो हिंदुस्तान एक अलग अलग चीज़ है, it's it's a country of country. मैं जो बात कहना चाह रहा हूँ वो ये है कि मैं अमेरिका में रहा, दो दो तीन बार गया हूँ मैं, वहाँ dollar is the god of American society. मुझे, मैं अब यहाँ इंडिया के लिए कहूँगा, money rupee is the god of Indian society. यहाँ जो चीज़ हो रही है, हम अमेरिका सिस्टम पे जा रहे हैं, हमारी सोच उधर जा रही है कि हमारा कुछ फ़ायदा हो तो बहुत अच्छा।
पावर हंगर, मनी हंगर,
जी yes, of course people are mad for money. यहाँ आदमी पैसे के लिए कुछ भी कर देगा। जो जो ख़राब ट्रेंड है, ये ट्रेंड कहाँ रुकेगा? लेफ्टिस्ट मूवमेंट बहुत कमज़ोर हुआ है इंडिया में और सारी दुनिया में, उसके असरात हम हम देखेंगे भी आने वाले वक्त में। चीज़ें और ख़राब हो सकती हैं, लेकिन हमें कोशिश करना होगा चीज़ों को अच्छा करने के लिए। काश नफ़रत की ये दीवार गिरा दे कोई, हम दोस्त हैं दुश्मन नहीं, ये बता दे कोई। हमने हर समत मोहब्बत का पैगाम दिया, इमारत ताज की जाकर उनको दिखा दे कोई। जंजीर गुलामी की मिलकर तोड़ी हमने, जंजीर गुलामी की मिलकर तोड़ी हमने, तारीख के वो औराक उनको पढ़ा दे कोई।
बहुत उम्दा,
और आखिरी शेर है, ये जुल्म सितम कब तक चलता रहेगा, अब मजबूर और मजदूर की आवाज़ उठा दे कोई। ज़रूरत है कि जो वीकर सेक्शन है, जो समाज का वीकर सेक्शन है, उसको क्या मिलने वाला है, क्या इक्वलिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी जो हमारा संविधान, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन कहता है, क्या उसको वो मौका मिलेगा?
बहुत शानदार, बहुत शानदार।
हमें इस तरह से ऐसे देश को बनाना है, ऐसी पॉलिसीज़ को बनाना है। हमारा मकसद इस चैनल के माध्यम से ये है कि लोग समझें और गवर्नमेंट एक ऐसी पॉलिसी बनाए जो प्रो पुअर हो, lower middle class, middle class को आगे बढ़ने का मौका मिले और वो अच्छे ख्वाब देखें, अपने ख्वाबों को पूरा करें।
ऑडियंस भी बेचैन होगी कि उनके कुछ सवाल शामिल कर लिए जाएं। भाई आप में से सवाल किसके पास है? नाम बताएं फिर सवाल, जल्दी से बस सवाल पे आइएगा। चलिए बैठ जाइए।
Hello, this is Yukta Bhardwaj and मेरा सवाल सर आपसे, आपने कुछ देर पहले अभी कहा कि मुसलमानों ने बीजेपी की अलायंस में जो पार्टीज़ हैं उन्हें तो वोट दिया लेकिन बीजेपी को वोट नहीं दिया, uh, पर इसका क्यों ऐसा है? क्योंकि बीजेपी तो हर बार यही बोलती है कि हम सब साथ हैं, कटेंगे तो बटेंगे, हमें एक रहना है तो सेफ रहना है, तो उन्हें ही क्यों नहीं वोट वोट मिलता है बाकी सबको?
ये इनका सवाल सीधा सही है कि मुसलमान बीजेपी को वोट क्यों नहीं करते भाई?
नहीं, मुसलमान बीजेपी को वोट इसलिए नहीं करते क्योंकि बीजेपी को मुस्लिम वोट चाहिए नहीं। बीजेपी कोई ऐसा काम नहीं करती, कोई ऐसा अप्रोच उसका नहीं है जिससे कि वो मुस्लिम्स को पैसिफाई करे, उनके लिए कोई प्रो पुअर या जो अंडर प्रिविलेज जो सेक्शन है उसके लिए कोई पॉलिसी लेकर आए। ख़ास तौर से ऐसे ज़रूर वो वो नैरेटिव गढ़ती है जिससे कि मुस्लिम नफ़रत का माहौल बने। इसलिए मुस्लिम भी चूंकि वो किसी हद तक कमज़ोर भी है पॉलिटिकली, एक तरह से वो आइसोलेशन में भी चला गया है, तो वो अपनी सेफ्टी सिक्योरिटी के लिए उसको वोट करता है जो बीजेपी को हरा रहा हो। लेकिन समहाउ वो उनके उस ट्रैप में फंस चुका है कि वो एक ऐसी पार्टी को अपने साथ कोalition में ले आते हैं, अलायंस में ले आते हैं जिसको वो वोट करता है। ये काम हमने खूब अच्छे से देखा बिहार में, या हम महाराष्ट्र में देख रहे हैं। और जो भी हमारे जुनैद हारिस साहब ने कहा कि कांग्रेस जिस पे या कांग्रेस अलायंस या जिसको महाविकास अघाड़ी कहेंगे, उसके पास भी कोई ऐसा फार्मूला नहीं था मुस्लिम्स के लिए कि जो उससे वो अटैच होता, तो उसकी शिकायत उससे भी बराबर बनी रही।
और इसमें इसमें हफीज साहब, हाँ,
लेकिन चूंकि बीजेपी विजिबल है, बीजेपी के जो नेता हैं, जो केंद्रीय मंत्री हैं, वो इस तरह की जहर अफशानी ज़बान इस्तेमाल करते हैं, ऐसा ऐसा इस्तेमाल करते हैं जैसे कि हिंदुस्तानी मुसलमान हिंदुस्तान का शहरी ना हो, कहीं दूसरी जगह का हो। इसलिए मुसलमान बीजेपी को वोट करते में एक बार ज़रूर सोचता है, लेकिन उसके अलायंस को वोट करता है।
एक चीज़ इसमें बहुत लोगों ने दिलचस्प कही कि निषाद कितने सोसाइटी में है, लेकिन वो भी एक पार्टी के जरिए अपना असर रखते हैं। मुसलमान 15-16 फीसद होने के बावजूद अपना असर नहीं रखता है। ये बात बहुत सारे मुसलमानों को परेशान करती है। हारिस साहब, आप कुछ कहना चाह रहे हैं?
हाँ, मैं इनके सवाल के हवाले से कहना चाह रहा हूँ। देखिए, बीजेपी किसी के लिए मुफीद नहीं।
एक चीज और मैं इसमें जोड़ दूं, बहुत सारे लोग ये भी कहते हैं कि मुसलमानों को पूरा का पूरा वोट बीजेपी को कर देना चाहिए, तब बीजेपी क्या करेगी।
ठीक है, ठीक है, मैं बीजेपी किसी के लिए भी मुफीद नहीं। हमें अपने मुल्क के संविधान के हवाले से मैं हमेशा कहता रहा हूँ कि ये न मुसलमानों के लिए ख़तरा है, न हिंदुओं के लिए ख़तरा है, हमारे मुल्क के लिए और हमारे संविधान के लिए ख़तरा है। देखिए, मैं आपको एक दो मिसालें सिर्फ मैं दे रहा हूँ। एक मिसाल तो ये कि इस मुल्क के अंदर हर मुसलमान चाहता है कि अगर किसी की आस्था गाय से जुड़ी हुई है तो उसको न काटा जाए, लेकिन इसके ज़माने में बीस बीफ एक्सपोर्ट भी बढ़ा है और मैं कहता हूं कि गाय की कुर्बानी इनका ख्याल रखते हुए जो लोग पूजा करते हैं नहीं करना चाहिए। लेकिन जहां बीजेपी की हुकूमत रही, मेघालय तक का मैं नाम लेकर के कह रहा हूं कि मेरे साथ डिबेट में ये बात आई थी कि अगर बीजेपी जीतती है तो गाय के गोश्त की पार्टी करेगी। तो क्या यूपी, बिहार और मध्य प्रदेश और राजस्थान, यहाँ पर वो माता है और वहाँ पर जाकर के वोट की राजनीति के तहत कटने के लिए आज़ाद है, तो किसकी आस्था के साथ मजाक कर रही है? आप देख लीजिए। तो मैंने हिंदुओं की एक मिसाल दी, मैं मुसलमानों के हवाले से एक छोटी सी मिसाल दे दूं।
मैं ये कहता हूं कि मुसलमानों का पूरा का पूरा एक निज़ाम है, एक सिस्टम है। मैं यूसीसी के तहत बात कर रहा हूं। इसके बावजूद मुसलमान यूसीसी की मुखालफत के हवाले से चुप रहा कि ठीक है उसका ड्राफ्ट तो सामने आए, लेकिन जो पहला स्वरूप आया उत्तराखंड के हवाले से वो क्या आ रहा है? अगर एक मुल्क एक कानून की हम बात करते हैं तो ऐसी सूरत में जाहिर सी बात है कि ट्राइबल्स को हम अलग नहीं कर सकते हैं। किस बुनियाद पर आपने ट्राइबल्स के लिए अलग से आपने शोशा रखा, अलग से निकाल दिया और बाकी लोगों को शामिल किया? गोया कि टारगेट किया सिर्फ मुसलमान को कि मुसलमानों का जो यू, यू, क्या, का जो यूसीसी के तहत जो पूरी की पूरी चीज़ें आती हैं वो तो एक मुल्क और एक कानून के तहत आ जाए, लेकिन आपने ट्राइबल्स को निकाल दिया। तो ये सब चीज़ें क्या हैं? ये किसी के भी हक में बीजेपी बहुत ज़्यादा मुफीद नहीं है।
ठीक है, ठीक है, एक सवाल और ले लूं फिर उसके बाद आपके पास आते हैं। किसके पास सवाल है भाई, बताइए, नाम बताइए अपने जल्दी।
सर मेरा नाम आसिफ अंसारी है और मेरा ये सवाल है कि पॉलिटिक्स में इस तरह के नारे एक है तो सेफ है, कटेंगे तो बटेंगे, ये यूज़ क्यों किए जाते हैं? अगर आपने काम किया है तो हमने काम किया, आप हमें वोट दें, आप ऐसे भी बोल सकते हैं, लेकिन इस तरह के नारे पॉलिटिक्स में यूज़ करना काफ़ी हद तक ठीक रहेंगे।
नारों की वैसे अपनी एक तारीख है, बहुत लंबी चौड़ी तारीख, मैंने एक दिन प्रोग्राम में बताया भी था। आ, इसका जवाब आप किससे लेना चाहते हैं? जज साहब आपसे।
मुझसे <clears throat> देखिए, ऐसा है कि डेमोक्रेसी के अंदर कुछ चीज़ें एब्रेशंस होते हैं, लोगों के इमोशंस को, पैशंस को बढ़ाया जाए।
जी,
मैं आपको मुस्लिम सोसाइटी का अलमिया बता दूं, जो बात कर रहे हैं मिस्टर अंसारी, नारे तकबीर अल्लाह अकबर, मुसलमानों को यही नारा है, मजहबी यही सियासी नारा है। नारे को इंक्लूसिव करना होगा, हमें हमें थॉट प्रोवोकिंग करनी होगी। मैं एक और बात जो आप लोगों को बताना चाहता हूँ, पॉजिटिव, इस देश के अंदर हिंदुइज्म इस्लाम के बारे में मैंने जो चीज़ छाटी है, हिंदुइज्म स्ट्रांग मैसेज देता है टॉलरेंस का। कोई भी हमारा आ, आ, हिंदू भाई के घर में हम कहें नमाज़ पढ़ना है, उनका था तब से यहाँ हम नमाज़ पढ़िए। इस्लाम मैसेज देता है इक्वलिटी का, क्रिश्चियनिटी मैसेज देती है ह्यूमैनिटी का, सर्विस ऑफ ह्यूमैनिटी, नर्सिंग उन्हीं की देन है। और अब आ जाइए चैरिटी पे, तो उसके लिए गुरुद्वारा है सिखिज्म, चैरिटी। तो हमें क्या चाहिए? Tolerance of Hinduism, equality of Islam, humanity of Christianity and charity of Sikhism.
सारी चीजें मौजूद हैं।
हमें ऐसा भारतीय चाहिए जो इन सब चीज़ों को मानता हो। मैं ऐसा भारतीय चाहता हूँ, तब हमारी समाज के अंदर एक पॉजिटिव सोच होगी। और आपको यंग जनरेशन में बता दूं, 1977 आप लोग पैदा भी नहीं हुए होंगे तब इलेक्शन हुआ था, जो जनसंघ थी और जब जनता पार्टी बनी तो जमात इस्लामी और जनसंघ के लोग साथ साथ जेलों में खाना खाते थे। जब इमरजेंसी बंद थे, सब इमाम बुखारी को मैदान में लाने वाले यही लोग थे। मैं उस दिन दिल्ली में था जब इमाम बुखारी इलेक्शन में कूदे थे कि निसाब कांग्रेस को हराना है। तो ऐसा भी हुआ है, चीज़ें ऐसी भी हुई हैं देश के अंदर। वक्त की ज़रूरत होती है, हम बदलते रहते हैं, हमें बदलना होगा, लेकिन हम बदलेंगे अच्छे के लिए तब और अच्छा होगा, ख़राब के लिए बदलेंगे वो ख़राब होगा। We want a better society, a good society for this country, that's all. Election चलते रहेंगे। महाराष्ट्र एक एबरेशन है, चीज़ें हम देखेंगे आगे। हम ये समझते हैं कि चीज़ें अच्छी होंगी और ये मैसेज इतना स्ट्रांग नहीं होगा जबकि और जगह दिल्ली का मैसेज अलग है, यहाँ आपने क्या किया है।
ठीक है, ठीक है रहमान साहब, आपके पास नारों को लेकर कोई रिसर्च है क्या?
जी जी।
जी, नारों के सिलसिले में मैं ये कहूँगा, जैसा बटोगे तो कटोगे। हिंदुस्तान के हिस्टोरिकली देखेंगे जो सबसे बड़ा सवाल हिंदुस्तान के पास है वो है इक्वालिटी का, कि कास्ट और कास्ट के अंदर इक्वालिटी का क्या हालत है, क्या होने वाला है। कास्ट और धर्म के, हिंदू धर्म और मुसलमान धर्म, धर्म धर्म के अंदर में इक्वालिटी के सिलसिले में क्या क्या पोजीशन है, क्या होने वाला है, या जेंडर के सिलसिले में क्या होने वाला है मेल और फीमेल में। तो बटोगे तो कटोगे स्लोगन में जब हम लोग ये स्लोगन को देखते हैं, ज़्यादातर आम इंसान ये समझता है कि मुसलमानों के ख़िलाफ़ में है और हिंदू यूनिटी के बारे में बात करता है। लेकिन हिंदू यूनिटी के अंदर में जब बात करता है, ये सवाल जब उठ रहा है कि क्या ये हिंदू सोसाइटी के अंदर में कास्ट इक्वालिटी के बारे में बात कर रहा है, क्या ठाकुर और दलित समान है, इसके बारे में बात कर रहा है, तो इसका कोई क्लैरिटी नहीं है। तो एक तरफ ये पोलराइजेशन को, हिंदू पोलराइजेशन को सपोर्ट हेल्प कर रहा है, दूसरी तरफ सेकुलर काउंटर पोलराइजेशन जो होना चाहिए।
एक बाबा बागेश्वर है, शायद आपकी नज़र पड़ी हो, अभी उन्होंने एकता यात्रा निकाली है।
जी
वो यात्रा जब ख़त्म हुई और हिंदू समाज के में जो जात पात है उसको ख़त्म करने के आह्वान के साथ, तो भद्राचार्य साहब हैं, उन्होंने भी ये इस बात को कही, आ, कहा है कि बटेंगे तो कटेंगे और एक रहेंगे तो सेफ रहेंगे।
जी हम्म जी। जी जी नहीं, उतना बड़ा हम लोग एक्टिवली मूवमेंट नहीं देख रहे हैं। जैसा मोहन भागवत साहब भी इसके सिलसिले में बात किया और मैं मेरे किताब के फर्स्ट पेज या सेकंड पेज में मैं इसके बारे में डिस्कस किया हूँ कि जात ख़त्म होना चाहिए, लेकिन उसका जो उस तरीके से जो सोसाइटल लेवल में जो एक्टिविटीज़ होता है, जैसा रिलीजियस पोलराइजेशन के बारे में जिस तरीके से एक्टिविटीज़ होता है, उसमें काफ़ी फ़र्क हम लोग देखते हैं, तो वो चीज़ नहीं हो रहा है। तो मैं सोचता हूँ हिंदुस्तान में जो इक्वालिटी का, समानता का जो सवाल है उसको उठाना ज़्यादा चाहिए, क्योंकि ये जो अपील है ज़्यादातर फ्रेटर्निटी के बारे में होता है। Fraternity without equality can never bring about substantive fraternity. एक सुपरफिशियल फ्रेटर्निटी इकट्ठा एक इकट्ठा लाने का कोशिश कर सकता है, लेकिन सब्सटैंटिव तो नहीं कर सकता है। लेकिन मैं ये जवाब सवाल जो मुसलमान की वोटिंग बिहेवियर के बारे में बीजेपी की तरफ है, उसमें दो दो लाइन कहना चाहता हूँ। 2014 के इलेक्शन में बहुत सारे मुसलमान बीजेपी को वोट किए थे, मोदी साहब को ख़ास तौर पे वोट किए थे, सबका साथ सबका विकास स्लोगन में। मेरा एक किताब है राइज ऑफ सैफरन पावर करके, जो कि रटलेज से पब्लिश हुआ है, रिफ्लेक्शंस इन पॉलिटिक्स करके, उसमें मेरा एक ख़ास चैप्टर है मुस्लिम वोटिंग बिहेवियर के ऊपर में। उसमें <clears throat> Gujarat में, कर्नाटक में और उत्तर प्रदेश में ख़ास तौर पे मुसलमान लोग बीजेपी को सिग्निफिकेंट नंबर में वोट किए थे। लेकिन उसके बाद का जो माहौल बना, बुलडोजर जस्टिस से लेकर सिटीजनशिप एक्ट तक, लिंचिंग तक, ये सारा जो माहौल बना, उस सी ए सी ए वो सारा जो माहौल बना, शाहीन बाग वगैरह जो हुआ, उसमें बीजेपी की कोई आउटरीच नहीं रही।
सी ए ए
और <clears throat> अभी भी आप देखिए, जब एक ये सवाल उठता है कि आज हिंदुस्तान में एक हमारा सरकार है, इतना मजबूत सरकार है, उसमें एक भी मुसलमान कैबिनेट मेंबर नहीं है, ये बात बार बार पार्लियामेंट में बहुत सारे सेक्टर कोई है ही नहीं पार्लियामेंट में, और बीजेपी मुसलमान कोई कैंडिडेट देता नहीं है।
सरकार में कोई है ही नहीं,
लास्ट इलेक्शन में बीजेपी ने एक ही कैंडिडेट दिया था 303 कैंडिडेट से, जो उन कैंडिडेट्स बीजेपी वालों को भी पता था कि वो जीतने जीतने वाला नहीं है। <laughs> इसके बाद इस तरीके से सिचुएशन है। तो बीजेपी की तरफ से आउटरीच में बहुत बड़ा फ़र्क डाला हुआ।
लेकिन बीजेपी की साथी पार्टी शिंदे वाली वो भी अब्दुल सत्तार को जिता के ले आती है विधानसभा में।
जी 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 वो छोटे लेवल में होता है, नेशनल लेवल में ये जो सवाल है कि एक तरफ हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ये कहते हैं कि हमको सेकुलर सिविल कोड चाहिए, लेकिन सेकुलर सिविल कोड के साथ भी सेकुलर गवर्नमेंट चाहिए। क्या हमारा सरकार इंक्लूसिव है? क्या हमारा सरकार सेकुलर है जहाँ पर कि इतनी बड़ी तादाद में रहने वाला एक माइनॉरिटी कम्युनिटी का एक भी नुमाइंदा कैबिनेट में नहीं है, उनके पार्टी में नहीं है।
ठीक है, ठीक है हाफिज साहब जल्दी से बात पूरी करें क्योंकि पीछे से अभी कई सवाल आने हैं।
तो इसको
नहीं, जहाँ से आपने बात शुरू की थी कि सियासत और मुसलमान और मौलाना का बयान, मैं सिर्फ इतना कह दूं कि जो फिलहाल जो सूरत हाल है मुसलमानों की, जो सियासी सूरत हाल है और जो पस्ती है, उसकी असल वजह यही है कि हमारी जो मजहबी तंजीमें हैं वो आखिरी वक्त में जो बयान दे देती हैं और एक अपील जारी करती है, उससे जो काउंटर पोलराइजेशन होता है, और ये मैं पिछले 2000 से देख रहा हूँ, और बीजेपी का जो इतना जो राइज हुआ है और इतना जो पूरे पैन इंडिया वो छा गई है, उसमें इन लोगों का कंट्रीब्यूशन है। यानी बड़ा मुजिर हैं ये लोग, नुकसानदेह हैं। मेरी आपके चैनल के तवस्सुत से या थ्रू ये अपील है कि मुस्लिम तंजीमें जो खासतौर से मजहबी हैं, उनका इन्फ्लुएंस है, चूँकि हर जुमे में वही लोग खुतबा देते हैं, उनको एक कैप्टिव ऑडियंस मिलती है जो आधे घंटे के लिए सर झुकाए बैठी रहती है, उनकी बात सुनती है, तो उनका असर रहेगा। लेकिन अगर वो इसको अच्छे से सोशल रिफॉर्म के साथ एक पॉलिटिकल रिफॉर्म की तरफ कोई तैयारी करें और तैयारी के साथ फिर कोई मैसेज दें तो ज़्यादा असर होगा, बजाय इसके कि आखिरी वक्त में जो बयान दे देते हैं, इससे फ़ायदा तो बिल्कुल नहीं होता और नुकसान बहुत ज़्यादा होता है।
नारों के हवाले से बात आई, देखिए नारों की मुखालफत भी नहीं है, मैं कह रहा हूं यूनिटी बहुत ज़रूरी है, लेकिन मुल्क पर कौन सी आफत पड़ी है। अभी बांग्लादेश का मामला आया, हम बिल्कुल पूरी तरह से कह रहे हैं और एक मुसलमान की हैसियत से इस बात को कह रहे हैं कि किसी भी मुल्क के अंदर माइनॉरिटीज़ पर जुल्म नहीं होना चाहिए। खासतौर से अल्लाह के रसूल ने तो इसकी ज़बरदस्त मुखालफत की है। मैं ये कह रहा हूं कि अगर ये मुल्क अटैक भी कर दे,
मतलब हिंदुस्तान का मुसलमान बांग्लादेश के हिंदुओं के साथ खड़ा है, आप ये कहें।
एकदम खड़ा है, इसी बात को मैं कह रहा हूं, सिर्फ खड़ा नहीं है बल्कि ये उम्मीद करता है कि हमारा, हमारी सत्ता, हमारी हुकूमत अगर बांग्लादेश पर अटैक भी कर दे तो हमारे लिए खुशी की बात होगी और हम सब अगली सफ में खड़े होंगे।
कहीं कोई प्रोटेस्ट, कोई प्रदर्शन करने की तैयारी भी है क्या?
चलिए, यस,
चलिए, बहुत अच्छी बात है। एक सवाल पीछे से ईवीएम के हवाले से आ रहा था, आ, अपना नाम बताएं और सवाल जल्दी से।
मेरा नाम सानिया है सर। मेरा सवाल था कि ईवीएम जब चुनाव हारते हैं तो ईवीएम पर सवालात किए जाते हैं और चुनाव जीतने पर वो सवालात नहीं होते।
छोटे मोटे लेवल पे कुछ हो सकता है माल फंक्शनिंग ये वगैरह वगैरह, लेकिन आप किस तरीके से एनालिसिस कर सकते हैं जैसे कि उत्तर प्रदेश में बीजेपी की इतनी बड़ी पार्लियामेंट इलेक्शन में इतनी बुरी तरीके से you know result, बुरा रिजल्ट आया, उसको आप किस तरीके से ईवीएम के पॉइंट ऑफ व्यू से और BJP गवर्नमेंट के इन्फ्लुएंस से रिलेट कर सकते हैं? नहीं कर सकते
नहीं, अखिलेश ने कहा था कि ये हार और बड़ी होने वाली थी, उन्होंने हार को छोटा कर लिया।
जी। तो मेरा जो जहाँ तक अपना जो अंडरस्टैंडिंग है कि ईवीएम सवाल और उतना अहमियत नहीं रख रहा है, नहीं है जितना रहता था पहले।
वैलिड नहीं है बहुत ज्यादा। ठीक है, ठीक है। हफीज साहब, आपके पास क्या है इससे जुड़ा मामला?
देखिए, लोकतंत्र में जो संस्थाओं पे विश्वास बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर किसी लोक चुनाव आयोग जैसे संस्था पे कोई सवाल या निशान उठ रहा है तो ये चुनाव आयोग की जिम्मेदारी है उसको दूर करे, क्योंकि महाराष्ट्र के चुनाव और झारखंड के चुनाव में एक वाज़ेह फर्क है। वहां पे पांच बजे तक वोटिंग के बाद जो रिजल्ट आया, यानी 58% उन्होंने कहा वोटिंग हुई, उसके बाद आखिर तक आते आते वो 68 पर पहुंच गया, यानी 8% का फर्क आया, 66 पर पहुंच गया। और झारखंड में सिर्फ दो वन पॉइंट एट परसेंट का फर्क आया।
नहीं, एक दफा तो ऐसा भी हुआ था कि ऐलान हो गया कि इतने परसेंट है, फिर कुछ घंटों बाद बताया कि नहीं साहब कम था, ज्यादा बढ़ रहा।
फिर मतलब ये जो है, जिस दिन काउंटिंग हो रही थी उससे थोड़े चंद घंटे पहले 10 लाख वोट बढ़ाए गए महाराष्ट्र में। तो ये जो सवालिया निशान लग रहे हैं, ये चुनाव आयोग की जिम्मेदारी है। अगर आप ईमानदार हैं भी तब भी ईमानदार होना दिखना चाहिए। अगर ये नहीं दिख रहा है और सब जनता सवाल कर रही है, आखिर अपोजिशन अगर सवाल कर रही है, तो जब अमेरिका में हो सकता है बैलेट पेपर से, वहां पे भी 35 करोड़ वोटर है, तो इंडिया में क्यों नहीं हो सकता?
सब मशीनरी का मिस यूज हो रहा है, यूज हो रहा है, इसको चेक करने का कोई पैमाना हो सकता है? कैसे पता किया जाए?
देखिए, ऐसा है कि जो सारे वीडियोज़ आए हैं, बिल्कुल सही कहा कलीम साहब ने कि मिसयूज़ हुआ है। मैं जो बात जो आप कुदरत की बात कर रहे हैं, जो मुझे पता है, एक तो जो समाजवादी कैंडिडेट पॉपुलर नहीं था, दूसरा अखिलेश ने कांग्रेस से गठबंधन नहीं किया। जो पिछली जीत हुई है हमारी पार्लियामेंट में, वो गठबंधन की जीत थी। राहुल गांधी ने एक वॉइस उठाई थी, उसके साथ लोग चले थे। समाजवादी प्लस कांग्रेस ने मिलकर हराया था। अब यहाँ समाजवादी अकेले थी, कैंडिडेट अनपॉपुलर था, और जो लोग थे उन्होंने जान वोट दिया BJP के कैंडिडेट को जो 3 बार हारा हुआ था। तो ऐसी कॉन्स्टिट्यूएंसी मुसलमानों ने जिताया कि जिसमें मेजॉरिटी मुस्लिम्स थी, 60% Muslim Vote आपको पता ही होगा जी।
तो यहाँ राहुल राहुल गांधी की गैर मौजूदगी।
बिल्कुल डेफिनेटली कांग्रेस की गैर मौजूदगी बहुत बड़ा वजह थी जो रिजल्ट नहीं आए। ये रिजल्ट जो है जितने आए हैं इसमें मैं समझता हूँ 2-3 सीटों का इजाफा डेफिनेटली होता, इसमें कोई शक नहीं।
चलो हफीज साहब, एक आखिरी कमेंट मुझे आपका चाहिए। क्या ये महाराष्ट्र का जो चुनाव का नतीजा है ये एक तरह का धर्म कांटा है जो अभी हमको आने वाले वक्त में दिल्ली और बिहार में भी इससे जुड़ी चीजें देखने को मिल सकती हैं?
नहीं, महाराष्ट्र का नतीजा यकीनन इस मामले में तो सब, सबक आमोज है कि पॉलिटिकल पार्टीज, खासतौर से अपोजिशन को यह सोचना होगा कि उनको अपनी ग्राउंड मशीनरी कैसे मजबूत करनी है, दूसरा उनको ईवीएम का काउंटर कैसे करना है, तीसरा ये जो एंटी मुस्लिम नैरेटिव गढ़ने में जो कामयाब हुई बीजेपी एंड अलायंस, उसका कैसे काउंटर करना है, ये ज़रूर उनको कोई मैकेनिज्म ढूंढना होगा। लेकिन इन जनरल उसका कोई असर नहीं पड़ेगा पैन इंडिया पे। महाराष्ट्र महाराष्ट्र ही रहेगा। जैसे आपने खुद कहा, झारखंड, झारखंड बिल्कुल डिफरेंट था, महाराष्ट्र बिल्कुल डिफरेंट था, इसी तरह से सारे स्टेट डिफरेंट रहेंगे। लेकिन पॉलिटिकल पार्टियों को उसी से सीखने की जरूरत जरूर है।
बिल्कुल बिल्कुल। महाराष्ट्र में पोलराइजेशन और काउंटर पोलराइजेशन ने बड़ा काम किया, तो यह भी सच है कि ध्रुवीकरण का मौका भी थाली में परोस कर दिया गया, जिसे लेकर काफी हंगामा बरपा है। महाविकास अघाड़ी की बड़ी हार की वजह से इंडिया गठबंधन सदमे में है और गठबंधन की गांठें भी कमजोर पड़ रही हैं। महाराष्ट्र का की ये जीत वाला जो फॉर्मूला है, दिल्ली बिहार जैसे दूसरे राज्यों की विधानसभा चुनाव में कितना कामयाब होगा ये तो वक्त ही बताएगा, लेकिन बहुत से लोग कह रहे हैं उसी को जीने का हक है इस जमाने में, इधर का लगता रहे और उधर का हो जाए। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। Thank you so much.